Exampur कलम से क्रांति। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं बच्चा कि आज आप लोगों की एक छोटी सी खबर आई है। खबर क्या है कि आप लोगों का 15 जून जो है वो लास्ट डेट है। आप सभी जानते हैं UPSI 2021 के FORM भरने की लास्ट डेट जो है वो 15 जून है। 10 जून आज हो चुकी है, लास्ट पांच दिन बचे हैं। तो इसमें एक अखबार में आया है कि 15 जून तक ये आवेदन है और अभी तक कितने, तो देखो 9534 वैकेंसी है। वैकेंसी कितनी बच्चा? 9534, ये तो आप सभी जानते हैं। और अभी तक चल रही आवेदन प्रक्रिया में अब तक साढ़े बारह लाख से अधिक, मतलब साढ़े बारह लाख से अधिक FORM भरे जा चुके हैं, साढ़े साढ़े बारह लाख से ज्यादा। और जिनमें से लगभग जिनमें से लगभग नौ साढ़े नौ लाख विद्यार्थियों ने तो अपनी फीस भी पेमेंट कर दी है। इनका अनुमान है कि 14 से 15 लाख FORM भरे जाएंगे। लास्ट के दिनों में ज्यादा भरे जाते हैं, 14 से 15 लाख। 9027 पद UPSI सिविल, चार सौ चौरासी पद प्लाटून कमांडर पीएसी और 23 पद फायर ऑफिसर एफएसएसए जो होता है। लगभग बारह लाख पचपन हजार ने आवेदन कर दिया है, जबकि पिछली बार की देखोगे तो 5000 के करीब दरोगा भर्ती थी और उसमें साढ़े चार लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। तो अगर 15 लाख को हम लोग साढ़े नौ हजार से डिवाइड करें तो तुम इसको गिन के देखो, क्या ढाई सैकड़ा हजार, दस हजार, लाख, दस लाख। पंद्रह लाख को पिचानवे सौ से आप डिवाइड करके देख लेना भाई, ये हो जाते हैं लगभग। और मैं अगर इसको 100 मान लेता हूं या पिचानवे की जगह 100 मान लेता हूं लगभग अप्रोक्सीमेशन, और पंद्रह हजार, तो एक सीट पर डेढ़ सौ बच्चा है। एक सीट पर कितना बच्चा है? डेढ़ सौ बच्चा। कंपटीशन का लेवल का मतलब है, जहां मैं खुद सोच के चल रहा था कि 100 बच्चों में कंपटीशन होगा एक सीट के लिए, तो डेढ़ सौ बच्चों में कंपटीशन है। पहली बात यह मत समझना कि ये सारे के सारे फर्जी FORM भर रहे हैं। इस बार सबको तैयारी का मौका मिला है। दो दो तीन तीन साल से लड़के लड़कियां तैयारी कर रहे हैं लगातार। तो अब आप ये देख लीजिए कि आपके पास कितना तो आपकी चीजें तैयार हैं, कितने हद तक तैयार हैं। जो तुमने पढ़ा है सिलेबस, जो कहते हो कि जी मेरा तो सिलेबस हो गया वहां से, क्या वो तुम्हें याद है? क्या तुम उसको लगातार रिवीजन करते चल रहे हो? अभी टेस्ट सीरीज वगैरह लगाने की कोई जरूरत नहीं है जुलाई तक, एक जुलाई तक कोई टेस्ट सीरीज छूने की जरूरत नहीं है। अभी भी जो 20 दिन बचे हैं पूरा खींच खांच के कैसे भी सिलेबस को बार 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 रिवाइज कर लो। टेस्ट सीरीज रिवीजन जब पूरा हो जाता है तुम्हारा, तब लगाई जाती है कि मुझे पूरा आता है नहीं आता। अब टेस्ट सीरीज में मान लो छोटा सा कोई कानून है या कोई टॉपिक आपको नहीं आता, तो फिर क्या फायदा है ऐसे टेस्ट सीरीज का। इसलिए अभी भी अपना समय बर्बाद मत करना, पूरा समय रिवीजन में देना। पूरा समय किसमें देना? रिवीजन में देना। बाकी अगर आप सब लोग करोगे कमेंट में ज्यादा से ज्यादा तो मैं आप लोगों के लिए एक अगस्त पेपर की डेट मान के चल रहा हूं मैं कि एक अगस्त से तुम्हारे पेपर शुरू हो जाएंगे। पंद्रह जून के बाद में भी पैंतालीस दिन बचते हैं एक अगस्त तक, तो पैंतालीस दिन इनके लिए काफी है। एजेंसी का चयन इन्होंने पहले ही कर लिया था, अनुमान इनको पहले ही हो गया है, तो इनकी तैयारी पूरी है। एक अगस्त से अपना पेपर मान के चलो कि फर्स्ट शिफ्ट शुरू हो जाएगी। पंद्रह लाख बच्चों का ऑनलाइन पेपर यूपी में कम से कम से कम एक महीने चलेगा। जितनी पहले शिफ्ट थी उनसे तो इनको तीन गुना शिफ्ट करनी पड़ेंगी। जब तीन चार लाख बच्चों का पेपर इन्होंने पूरे कई शिफ्ट में ले जाके दिया था, तो इस बार तो शिफ्ट भी तीन गुना हो जाएंगी, क्योंकि FORM की संख्या भी तो पांच लाख से बढ़ के पंद्रह लाख हो गई है। तो आप लोग क्या कीजिए, एक अगस्त मानकर तो मैं पैंतालीस दिन का रिवीजन का डे वाइज बहुत ही बढ़िया फॉर्मेट जो मैं दो साल से सोच के चल रहा था <coughs> कि अंतिम पैंतालीस दिनों में मुझे कैसे रिवीजन कराना है। आठ आठ दस दस घंटे क्लास और दो घंटे की डेली टेस्ट सीरीज, आठ आठ दस दस घंटे क्लास और दो घंटे की डेली टेस्ट सीरीज, ये पैंतालीस दिन का प्रोग्राम मैं आप लोगों के लिए ला दूं। डिपेंड करता है कि आप मुझसे प्रोग्राम चाहते हैं या नहीं चाहते। एक बात क्लियर है कि इस बार अगर एक एक बच्चे की ऐसी कॉपी लेके नहीं दिखा दी कि UPSI होता क्या है और कंटेंट क्या होता है और पेपर क्या होता है, तो नाम बदल दूंगा। इस बार जो लेवल और इस बार जो तैयारी है और जितना बच हमेशा से इसका सोच के चला था कि जब भी UPSI की तैयारी कराएंगे तो किस लेवल की, इस बार उस लेवल को टच कराकर, क्योंकि आंसर की तो तुम्हारी आएगी, पूरा पेपर उसमें दिखाई देगा, ऐसे करके नोट से मिलवाऊंगा, तब जवाब दूंगा मुंह पे कि शेर क्या चीज होती है। बाकी आप सभी लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा, अगर आप कमेंट करते हैं ज्यादा से ज्यादा तो मैं अभी भी शनिवार से ही इतवार से लगा दूंगा तुम्हारी पैंतालीस दिन की। एक बड़ा टॉपिक लेकर बैठा करेंगे, बढ़िया से रिवीजन किया करेंगे, फिर उसकी तुरंत।